नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। विपक्षी पार्टियां, खासकर कांग्रेस, लगातार ये आरोप लगा रही है कि मोदी सरकार केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल गलत तरीके से कर रही है। मतलब विपक्षी पार्टी के नेताओं के खिलाफ केंद्रीय एजेंसियों का इस्तेमाल किया जा रहा है। चुनाव आयोग में भी शिकायत की गई कि जहां-जहां चुनाव है उन राज्यों में कांग्रेस के नेताओं के खिलाफ ईडी का इस्तेमाल किया जा रहा है। जो कांग्रेस का डेलीगेशन चुनाव आयोग से मिलने गया, उसने भी यही बात कही कि Chhattisgarh में देखिए, चुनाव होने से, प्रथम चरण के चुनाव से तीन चार दिन पहले अचानक से ईडी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बघेल के बारे में ऐसी बात कह दी जिससे चुनाव प्रभावित होता है। ये फेयर इलेक्शन नहीं कहा जा सकता। उसी तरीके से सीएम अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को समन भेज दिया गया और उनसे पूछताछ की गई है पुराने मामले में। मतलब राजस्थान में भी ईडी के माध्यम से चुनाव को प्रभावित करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि चुनाव आयोग ने क्या-क्या बातें कही इसकी चर्चा बाद में करेंगे, लेकिन जिस तरीके से ईडी सीबीआई के ऊपर बार-बार विपक्षी पार्टियां आरोप लगा रही है, अब अगला नंबर एनआईए के बीच भी है, क्योंकि एनआईए के ऊपर भी ऐसे ही आरोप लगाने लगे हैं जो कि राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी है, जो राष्ट्रीय हित के कामों में एंटी टेररिज्म डिपार्टमेंट है, जहां आतंकवाद राष्ट्रीय हितों पर प्रभावित करने वाले कारक मौजूद होते हैं, जहां राष्ट्रीय सुरक्षा का मसला आता है वहीं पर एनआईए की एंट्री होती है। लेकिन विपक्षी पार्टियों ने सीबीआई, ईडी के बाद एनआईए के ऊपर आरोप पर आरोप लगाने शुरू कर दिए हैं और उसके पीछे की वजह यह है कि जहां-जहां विपक्षी पार्टियों की सरकारें हैं वहां अब एक नया सेंटर खुलते जा रहा है और वो है बांग्लादेशी रोहिंग्या। ये लोग जो बांग्लादेश के बॉर्डर से क्रॉस होकर हिंदुस्तान में दाखिल होते हैं, ये उन जगहों पर पनाह ढूंढ रहे हैं जहां-जहां इन पार्टियों की सरकारें हैं। जिन राज्यों में कांग्रेस की सरकार है, जिन राज्यों में इंडी अलायंस के किसी सहयोगी पार्टी की सरकार है, उन जगहों पर ये नेटवर्क को वाइब्रेट कर रहे हैं और उसी नेटवर्क को तोड़ने के लिए एनआईए ने छापेमारी की। आठ राज्यों में छापेमारी की गई और हालाँकि हर राज्य में वो नेटवर्क नहीं था, लेकिन कुछ लोग पकड़े गए क्योंकि बॉर्डर के राज्यों में बिना इनके सहयोग से न कर्नाटक रोहिंग्या पहुँच सकता, न बांग्लादेशी पहुँच सकता है, न राजस्थान पहुँच सकता और न ही तमिलनाडु पहुँच सकता। इन राज्यों में ये नेटवर्क जो चल रहा था त्रिपुरा के माध्यम से, असम के माध्यम से, पश्चिम बंगाल के माध्यम से, और इसलिए पचपन जगहों पर अचानक से एनआईए ने रेड किया और उस रेड में चौवालीस ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया गया जो कि रोहिंग्या और बांग्लादेशी से केवल नहीं है, बल्कि रोहिंग्या और बांग्लादेशियों को भारत में घुसाने, उसके लिए डॉक्यूमेंट तैयार करने, उसे भारत के नागरिक बनाने में सहयोग करते हैं। इसमें जो छापेमारी किए गए चौवालीस लोगों को गिरफ्तार तो किया गया, उसके साथ कुछ और डिजिटल एविडेंस भी मिले इनको, और उस छापेमारी में जो डिजिटल एविडेंस मिले हैं उससे पता चलता है कि ये जो रैकेट चल रहा है, नेटवर्क चल रहा है, उसमें केवल सामान्य अपराधी शामिल नहीं है, बल्कि एक राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा पहुँचाने वाले तत्व हैं, एलिमेंट हैं, जिसमें कुछ नेताओं की भूमिका भी है इन राज्यों के। और ये मामला एनआईए के पास इसलिए पहुँचा क्योंकि एक मुख्यमंत्री ने गृह मंत्रालय को एक रिपोर्ट दी और वो मुख्यमंत्री हैं हेमंता विश्व शर्मा। असम में ये रैकेट चल रहा था और जब असम पुलिस ने crackdown किया, कई लोगों को गिरफ्तार किया, तो पता चला कि असम तक सीमित नहीं है, ये अंतरराज्यीय यानी कि इंटरस्टेट कनेक्शन इसका है। अलग-अलग राज्यों में रोहिंग्याओं और बांग्लादेशियों को प्लेस करता है और वहाँ पर वोटर आईडी या फिर आधार कार्ड या फिर उसके साथ राशन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस, ऐसे जो नए-नए तरीके ढूंढे जा रहे हैं जिसमें इनको किसी न किसी तरीके से भारत का नागरिक बनाया जाए। और ये जो बांग्लादेशी और रोहिंग्याओं को भेजा जाता है वो उन राज्यों में ज्यादा भेजा जा रहा है जहाँ विपक्षी पार्टी की सरकारें हैं, और इसलिए उन राज्यों के मुस्लिम मोहल्लों में इनको रखा जाता है और फिर वो आसपास के मुस्लिम लोग भी जो हैं इनको एक्सेप्ट करते हैं। ये कभी इसकी सूचना पुलिस को नहीं देंगे कि यहाँ पर आकर कुछ बाहरी लोग बैठ गए हैं, रह रहे हैं। वही मुस्लिम मोहल्ले के लोग इन लोगों को अपने घरों में आश्रय देते हैं, मतलब पहले रेंट पर ये वहाँ पर रहते हैं और रेंट के मकान में मकान मालिक जो लैंडलॉर्ड होता है वो इन लोगों के लिए एग्रीमेंट तैयार करता है कि ये हमारे यहाँ दस साल से, आठ साल से, पाँच साल से रह रहे हैं, और उसी के आधार पर सबसे पहले वोटर लिस्ट में इसका नाम दिया जाता है, इसका आधार कार्ड फर्जी तरीके से बनाया जाता है। फिर उसी पते के आधार पर कहीं न कहीं से ड्राइविंग लाइसेंस ली जाती है और ये सारे डॉक्यूमेंट धीरे-धीरे तैयार किए जाते हैं। फिर उस घर में रहने वाले जो मुसलमान हैं, उन बांग्लादेशी और रोहिंग्याओं को यहां का नागरिक बना देते हैं। उन जगहों पर जहां पर कांग्रेस की सरकार है, जहां पर डीएमके की सरकार है, जहां पर टीएमसी की सरकार है, ये लोग अपने जो पॉलिटिकल फायदे हैं उसके लिए ये चाहते हैं कि मुसलमानों की संख्या बढ़ेगी, हमारा वोट बैंक बढ़ेगा और इसीलिए ये संरक्षण दे रहे हैं। जब हेमंता विश्व शर्मा ने असम पुलिस की रिपोर्ट पढ़ी कि ये अंतर्राज्यीय तरीके से चल रहा एक नेटवर्क है, तो उन्होंने होम मिनिस्ट्री को एक लेटर लिखा और मांग की कि इसकी जांच एनआईए से कराई जाए, क्योंकि एनआईए ही एक ऐसी एजेंसी है जो राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दों पर ज्यादा प्रशिक्षण ले रखी है, इनके पास एक्सपर्टीज है और ये पूरे नेटवर्क को क्रैक कर सकते हैं। इसकी जानकारी मिलने के बाद अमित शाह ने इसे एनआईए को सौंप दिया और उसके बाद कई जगहों पर धीरे-धीरे इस नेटवर्क को क्रैक करने की कोशिश की गई और फिर सबसे पहले बीएसएफ को जोड़ा गया। एनआईए ने बीएसएफ के कुछ अधिकारियों को अपने साथ रखा और border स्टेट त्रिपुरा में, पश्चिम बंगाल में छापेमारी की गई और वहां से 450 ऐसे लोग जो border क्रॉस करने के लिए तैयार थे उनको पकड़ा गया। उनको पकड़ने के बाद हिंदुस्तान के जेल में नहीं भेजा गया, बल्कि उनको सीधे बांग्लादेश भेज दिया गया, क्योंकि भारत सरकार की अब एक नीति रही है कि अगर जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, जो गैर कानूनी तरीके से border क्रॉस करना चाह रहे हैं और वो पकड़े जाते हैं, तो उसे जेल में मत रखो, क्योंकि ये तो चाहते हैं कि हिंदुस्तान की जेल में रहें, दो महीना, चार महीना, छह महीना के बाद शरणार्थी बनने की कोशिश करें और फिर कुछ समय शरणार्थी कैंप में रहें और वहां से निकलकर हिंदुस्तान में ही बस जाएं। ये बांग्लादेशी और रोहिंग्या जो यहां पर पनप रहे हैं कुकुरमुत्ते की तरह, उसके पीछे एक बड़ी कॉन्स्पिरेसी है और एनआईए ने यह भी दावा किया है ये कॉन्स्पिरेसी सामान्य नहीं है। यही से ये बांग्लादेशी और रोहिंग्या जो हैं ये आतंकी संगठनों के साथ जुड़ते हैं। ये कूड़ा बीनने वाले सिर्फ लोग नहीं हैं, ये छोटे-मोटे काम करने वाले लोग नहीं हैं, क्योंकि वहां से आने के बाद जो ये यहां पर हिंदुस्तान में दाखिल होते हैं तो इनके दिमाग में रहता है कि हम पैसा कमाएंगे, इनके दिमाग में रहता है कि हम हिंदुस्तान में उस बात के लिए बदला लेंगे जो म्यांमार में मुसलमानों के साथ किया गया है। ये सारे के सारे लोग जो हैं ऐसे टारगेट करके चलते हैं कि अगर कहीं से लिंक मिला तो वो इस्तेमाल किया जाएगा आईएसआई का और फिर आईएसआईएस का। ये कई बांग्लादेशी और रोहिंग्या पकड़े गए हैं जो भारत विरोधी गतिविधियां, जो आतंकी हमलों के लिए जिम्मेदार माने जाते हैं। इसलिए एनआईए ने इस पर कार्रवाई शुरू की। बीएसएफ के साथ मिलजुल कर सबसे पहले जो पहली खेप में साढ़े चार सौ लोगों को बांग्लादेश भगा दिया, म्यांमार भगा दिया। उसके बाद आगे क्या हुआ, आगे इन लोगों ने जांच शुरू किया। एक जगह पर छापेमारी की, पता चला कि वहां से एक ट्रेन पर करीब तीन चार सौ रोहिंग्या जो हैं वो कर्नाटक जा रहा है। ये त्रिपुरा के रास्ते, त्रिपुरा के ट्रेन से बैठकर साउथ इंडिया की तरफ जा रहा है। फिर उसके बाद उन लोगों को गिरफ्तार किया गया और फिर अचानक से आठ राज्यों में छापेमारी की गई। त्रिपुरा में, असम में, हरियाणा में, पुडुचेरी में, कर्नाटक में और पश्चिम बंगाल में। इन जगहों पर जो छापेमारी की गई तो ये पूरा ट्रैफिकिंग का नेटवर्क पता चला कि कैसे ये इलीगल तरीके से जाते हैं। उससे पहले इन लोगों ने जयपुर में छापेमारी की थी, बेंगलुरु में छापेमारी की थी और चेन्नई में छापेमारी की थी। ये तीन स्टेट के बारे में समझिए, ये तीन स्टेट कौन से हैं? जयपुर, जहां पर राजस्थान में पांच सालों से कांग्रेस की सरकार है, कर्नाटक जहां कांग्रेस की सरकार बनी है, तमिलनाडु जहां डीएमके की सरकार है। इन स्टेट्स में अब ये लोग पश्चिम बंगाल या त्रिपुरा से भाग भाग कर आ रहे हैं। पश्चिम बंगाल में ऐसे भी ममता बनर्जी इन्हें शरण देती है, लेकिन जब से ये विवाद असम से शुरू हुआ है एनआरसी, तब से पश्चिम बंगाल में भी ये लोग डरे हुए हैं, क्योंकि इन लोगों को लगता है कि अमित शाह ने बोला अगला नंबर एनआरसी का पश्चिम बंगाल में ही है। इनको लगता है कि हम पकड़े जाएंगे, भारतीय जनता पार्टी यहां धीरे धीरे बढ़ रही है, तो उन स्टेट में शिफ्ट हो जाओ जहां पर कांग्रेस की सरकारें आती रहती है, जहां पर विपक्षी पार्टी के दूसरे गठबंधन सहयोगी की सरकारें आती है। इसलिए ये अपने लिए सेफ जगह ढूंढने लगे कर्नाटक की तरफ, जहां मुस्लिम पहले से ही एक्टिव है, पीएफआई एक्टिव है और कई मुस्लिम संगठन इन लोगों को सहयोग देने के लिए तैयार हैं। इसलिए ये तीन जगहों पर छापेमारी हुई तो एनआईए को और सूचनाएं मिली कि ये जहां-जहां मुस्लिम बस्तियां हैं और जहां-जहां ये सरकारें चल रही है, जो कि हिंदुस्तान में मुसलमानों की संख्या बढ़ाकर अपना वोट बैंक बढ़ा रही है, तो वहां-वहां इन लोगों के लिए शेल्टर है। और फिर छापेमारियों का दौर शुरू हुआ। आठ राज्य, पचपन छापे, चौवालीस गिरफ्तार। ये चौवालीस लोग जो हैं ये सामान्य माइग्रेंट्स नहीं हैं, रोहिंग्या बांग्लादेशी नहीं हैं, बल्कि ये वो लोग हैं जो हजारों रोहिंग्याओं को हर महीने लाकर हिंदुस्तान में बसाते हैं, बांग्लादेशियों को हिंदुस्तान में बसाते हैं। ये वो लोग हैं और इसलिए जब राजस्थान में, कर्नाटक में, चेन्नई में छापेमारी हुई, पश्चिम बंगाल में crackdown हुआ, ममता बनर्जी से लेकर कांग्रेस तक बौखलाए हुए हैं। अब इन लोगों को लगने लगा है कि पहले तो ईडी और सीबीआई ये दोनों से परेशानियां पैदा हो रही थी भ्रष्टाचार के मामलों में, लेकिन अब जो हमारे नेता इन इलीगल एक्टिविटी में शामिल हैं, देशद्रोही गतिविधियां कर रहे हैं, उसमें भी अब बड़ा एक्शन होने लगा है। इसलिए परेशानी दुगनी तिगनी हो गई है। और एनआईए के इन छापों ने इंडी अलायंस की चूलें हिला के रख दी है। चौवालीस गिरफ्तारी एक दिन में, और उसके बाद आगे इन लोगों से पूछताछ के बाद सैकड़ों गिरफ्तारियां होना बाकी है। और इन लोगों को जो बांग्लादेश या म्यांमार से आए हैं, रोहिंग्या मुसलमान, बांग्लादेशी मुसलमान, इन लोगों को वापस भेजने की तैयारी भी चल रही है, जिससे बौखलाहट इनके अंदर है। फिर से हंगामा होगा एक बार, जैसे कि पहले सीएए के मसले पर हुआ, एनआरसी के मसले पर हुआ। लेकिन इस बीच एक और मामला चल रहा है कांग्रेस की तरफ से। बौखलाहट कांग्रेस की हार की है कि राजस्थान में हम हार रहे हैं, Chhattisgarh में हार रहे हैं। अब इसके लिए किसको जिम्मेदार ठहराया जाए, क्योंकि हार तो लगभग निश्चित हो चुकी है। और इसी कारण से ये लोग EC के पास पहुंचे, इलेक्शन कमीशन के पास, और इन्होंने जो बातें कही कि ईडी ही जिम्मेदार है, कांग्रेस को हराने के लिए ईडी का इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन चुनाव आयोग की तरफ से क्या कहा गया? चुनाव आयोग ने इनके जो बातें थी वो सुन ली, उसके बाद इनके जो एप्लीकेशन थे वो भी एक्सेप्ट कर लिए। लेकिन एक बात तय है, जो पिछले दिनों बिजी शेड्यूल के कारण इनकी मीटिंग कैंसिल की थी, बौखलाहट इनके अंदर थी। अब चुनाव आयोग ने कह दिया है कि अगर ऐसे ही केंद्रीय एजेंसियों पर आरोप लगाना है, सीआरपीएफ पर आरोप लगा देते हैं, ईडी पर आरोप लगा देते हैं, तो क्या चुनाव के समय में इस तरह के छापेमारी नहीं होना चाहिए, भ्रष्टाचार उजागर नहीं होना चाहिए? अगर ऐसा हो गया तो किसी भी महीने में कहीं ना कहीं चुनाव होता है और ये छापेमारी रुक जाएगी। कांग्रेस बेइज्जत होकर वहां से आई है, ये डेलीगेशन के मेंबर सब के सब बेइज्जत होकर वहां से निकले हैं। लेकिन विपक्षी पार्टियों के खिलाफ जिस तरीके से crackdown चल रहा है, उससे घबराहट तो है कि 2024 से पहले ही ये एक तरह से नहीं बल्कि कई तरीके से एक्सपोज हो सकते हैं। चाहे टीएमसी महुआ मोइत्रा को लेकर है, जिसके ऊपर अब देशद्रोह का आरोप लगने वाला है, चाहे कांग्रेस के कई नेता हैं जिस पर भ्रष्टाचार का आरोप तो पहले ही लगा है, इलीगल एक्टिविटी का आरोप लगने वाला है। जैसे टीएमसी है जिसके कई नेता जेल के अंदर हैं, भ्रष्टाचार तो है ही, लेकिन बांग्लादेश के मुस्लिम संगठनों के साथ साठगांठ के भी खुलासा अब एनआईए करने वाली है। मतलब एक साथ इन लोगों की परेशानी इसलिए बढ़ी है क्योंकि सब के सब करप्ट देशद्रोही गतिविधियों में जो शामिल हैं वो एक्सपोज हो रहे हैं, गिरफ्तार किए जा रहे हैं और इनके नेटवर्क को तोड़ा जा रहा है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इस तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।